pm narendra modi ने वाराणसी में एक अंतर्राष्ट्रीय Cricket Stadium की आधारशिला रखी। यह देश का चौवनवां अंतर्राष्ट्रीय Cricket Stadium होगा। अब तक भारत में तिरपन अलग अलग स्टेडियम में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच का आयोजन हो चुका है। हालांकि इनमें से कुछ स्टेडियम अब बंद हो चुके हैं और कुछ स्टेडियम में मरम्मत का काम चल रहा है। पीएम मोदी ने जब वाराणसी स्टेडियम का शिलान्यास किया तो सचिन तेंदुलकर सहित कई दिग्गज क्रिकेटर भी मौजूद थे। यह स्टेडियम बेहद खास होगा और इसमें काशी की झलक दिखेगी। पीएम मोदी ने कहा कि स्टेडियम की बनावट महादेव को समर्पित है। साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की लागत से बन रहा यह स्टेडियम तीस एकड़ जमीन पर फैला है। इसके छत का आकार चांद के समान होगा। वहीं स्टेडियम में लगने वाली लाइटों के खंभे त्रिशूल के आकार के होंगे। इसके अलावा भगवान शिव को चढ़ाए जाने वाले बेलपत्र की आकृति भी स्टेडियम में देखने को मिलेगी। स्टेडियम में पवेलियन की मीडिया सेंटर की बनावट डमरू के आकार की होगी। इस स्टेडियम की विषयगत वास्तुकला भगवान शिव से प्रेरणा लेती है, जिसमें अर्धचंद्राकार छत के कवर, त्रिशूल के आकार की फ्लडलाइट्स और घाट सीढ़ियों पर आधारित बैठने की व्यवस्था और अग्रभाग पर बिल्वी पत्र के आकार की धातु की चादरों के डिजाइन विकसित किए गए हैं। स्टेडियम की क्षमता तीस हजार दर्शकों की होगी। इस कार्यक्रम में अध्यक्ष रोजर बिन्नी सहित बीसीसीआई के प्रमुख लोग भी मौजूद रहे। कानपुर और लखनऊ के बाद यह उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय Cricket Stadium में से एक होगा। वाराणसी के गंजारी में साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की लागत से स्टेडियम बनाया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम के शिलान्यास समारोह में क्रिकेट जगत के दिग्गज शामिल हुए। इसके अलावा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली उत्तर प्रदेश सरकार ने वाराणसी में अंतर्राष्ट्रीय Cricket Stadium के निर्माण के लिए भूमि अधिग्रहण पर एक सौ इक्कीस करोड़ रुपए खर्च किए। इसके अलावा स्टेडियम के निर्माण पर बीसीसीआई तीन सौ तीस करोड़ रुपए खर्च करेगा। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।